Now we will see what is a comprehensive early childhood development program. देखिए, एक Comprehensive Early Childhood Program, जैसे हमने कहा कि बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है, तो इसमें क्या-क्या ऐसी चीज़ें जो हैं वो होनी चाहिए या होती हैं। First of all, access to quality education for all children. तो Early Childhood Program जब शुरू किए जाते हैं एज ए पॉलिसी पूरी दुनिया के अंदर, तो पूरी कोशिश की जाती है कि सारे बच्चे उससे मुस्तफ़ीद हो सकें और तमाम इदारों के अंदर उसको मुहैया किया जाए जहाँ जहाँ बच्चे स्कूलिंग के लिए आते हैं। फिर हम उसमें चाइल्ड्स फिज़िकल हेल्थ जो है उसमें देखते हैं। अब देखिए, नॉर्मली जब आप बच्चों को कोई भी स्कूल में लेके जाते हैं तो वो उनको पढ़ाने की तरफ ज़्यादा तवज्जो देते हैं, लेकिन फ़िज़िकल हेल्थ उनका मसला नहीं है। पर Early Childhood Programs में हम बच्चों की फ़िज़िकल हेल्थ को भी फोकस करते हैं और उनके लिए डिलिबरेटली प्लान्ड ऐसी एक्टिविटीज़ रखते हैं जिसमें उनके मसल्स जो हैं वो डेवलप करें फिज़िकली, और जैसे वो आउटगोइंग प्रोग्राम्स हैं जो बाहर जाके खेलने हैं, या क्लासरूम के अंदर एरोबिक्स हैं, एक्सरसाइजेज हैं, और इस तरह के सारे वो काम हैं जिससे उनकी सही फिज़िकल ग्रोथ हो। फिर child social and emotional health, तो हमारी पूरी कोशिश है कि जितने हमारे अर्ली एजुकेशन के प्रोग्राम्स हैं उनमें बच्चों की सोशलाइजेशन भी करवाई जाए, और वो कहाँ, पीयर के साथ, पीयर ग्रुप में काम करवाया जाएगा, बच्चों और बच्चियों को इकट्ठा काम करवाया जाएगा, फिर कुछ एडल्ट्स भी कभी उनके साथ शामिल होंगे, कभी वो स्कूल से बाहर आएंगे, कभी स्कूल के मैदान में, तो वहाँ भी उनके मुख्तलिफ ग्रुप्स बनाए जाएंगे ताकि हर तरह के लोगों से और हर तरह के बच्चों से उनका इंटरेक्शन और एक्सपोजर हो और वो उनसे सीखें और ख़ुद भी उनको सिखाएं। और फिर उसके अलावा ये कि उनको इमोशनल सपोर्ट देना बड़ा ज़रूरी है। जब आप शुरू से उनको बताएंगे कि they are very very important persons, तो वो इमोशनली स्ट्रांग होते हैं, क्योंकि हमेशा कमज़ोर बच्चा ही रेजिस्ट करता है, वही रोता है, वही झगड़ता है, जिसको लगता है कि मैं इग्नोर हो रहा हूँ, मेरी तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहा, तो वो इस तरह के काम करता है। फिर अनबायस्ड वैल्यू ट्रांसमिशन, देखिए हम यही बात कर रहे थे ना कि हमने ये बायस ख़त्म करना है, तो हमारे जितने प्री चाइल्डहुड के प्रोग्राम हैं और Early Childhood के प्रोग्राम्स हैं, ये बच्चों और बच्चियों का बायस ख़त्म करेंगे। क्या कि वो क्या कर सकते हैं, वो खेल सकते हैं, वो कूद सकते हैं, सब घर का काम कर सकते हैं, सब वालिदैन की खिदमत कर सकते हैं, सब अच्छे अच्छे खेल खेल सकते हैं, सब स्टोरी पढ़ सकते हैं, सब सब कुछ सीख सकते हैं। तो हम ये बायस ख़त्म करेंगे और यही वैल्यू उनमें ट्रांसमिट करेंगे कि आने वाले दिनों में भी वो इक्वली मजबूत और सेहतमंद शहरी बन सकते हैं। देन इक्विटेबल इंस्ट्रक्शनल अपॉर्चुनिटीज़, हाँ हमने यहीं से उनको मुख्तलिफ शोबों के लिए अलग नहीं करना है, बल्कि जैसे मैंने अर्ज़ किया हर तरह की अपॉर्चुनिटीज़ उनके सामने रखनी है कि वो सब कुछ बन सकते हैं, वो डॉक्टर, वो इंजीनियर, वो कुछ भी बन सकते हैं, वो प्रोड्यूसर बन सकते हैं, वो एंकर बन सकते हैं, वो फार्मर बन सकते हैं।
कुछ भी जो वो करना चाहें आने वाली ज़िंदगी में उनके लिए मुश्किल नहीं, बशर्ते कि वो उसको सीखें और उसमें दिलचस्पी रखते हों और अपनी सलाहियतें उसमें लगाएं। Then break of stereotypical notions, जितनी बातें मुआशरे के अंदर गलत हैं कि फ़लाँ को क्या करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए, ये सारी बातें हमें उन्हें अभी से सिखानी हैं। जब बच्चे बच्चियां एक साथ हों, एक जैसे मज़ामीन पढ़ रहे हों, एक जैसा खेल खेल रहे हों, एक साथ उनकी बारी लेनी है तो सबकी बारी आ रही है, अगर वो कोई टीम में खेल रहे हैं तो सब एक साथ खेल रहे हैं, तो वो जो नोशंस हमने उनकी तफरीक़ात के शुरू में रखे थे कि भाई बेटियां ये करेंगी, बेटे ये करेंगे, वो ख़त्म होंगे और उनको एक फ्रीडम मिलेगी। और सिर्फ लड़कियों के लिए इम्पॉर्टेंट नहीं है, लड़कों के लिए भी इम्पॉर्टेंट है। जब हम हम खुद उनको कहते हैं कि आप घर के काम नहीं करेंगे, आप बाहर के काम करेंगे, तो आपने उनको रिस्ट्रिक्ट कर दिया। अब कोई अच्छा शेफ़ बनना चाहता था, एक ज़माना था, कोई कुक बनना चाहता है लड़का, तो उसको क्या कि तुम खाना बनाओगे, या पूरी दुनिया के अंदर रेस्ट्रिक्शंस थे। लेकिन आने वाला वक्त ये बता रहा है कि अब शेफ़ तो बहुत ही अच्छा प्रोफेशन है और मर्द उसमें ख़ास दिलचस्पी ले रहे हैं। इसी तरह लड़कियों को कहा जाता था कि भाई आप इंजीनियर नहीं अच्छे बन सकते, तो अब लड़कियां तो बहुत अच्छी इंजीनियर बन रही हैं। तो बात यह है कि आप जो आपके गलत नोशंस बने हुए हैं, ऐसी थॉट्स बनी हुई हैं जिन्होंने असल में उनको रेस्ट्रिक्ट किया था, उन थॉट्स को हमने ओवरकम करना है, उनको नए आइडियल्स देने हैं, उनको ऐसी प्रेसिडेंट्स दिखाने हैं, ऐसे लोगों की मिसालें, ऐसे रोल मॉडल्स दिखाने हैं जिन्होंने बड़े बड़े काम किए, ख्वाह वो ख़वातीन थीं, ख्वाह वो मर्द थे, ताकि हर कोई अपने पोटेंशियल में आगे जाके ये सब कर चुके। तो जो हमारे Early Childhood के डेवलपमेंट के प्रोग्राम्स हैं उनमें ये सारी खूबियाँ हैं और इनको बाकायदा तौर पे इंट्रोड्यूस करवाया जाता है अगर बच्चों को प्री स्कूल की अपॉर्चुनिटी मिले तो।